देखिए टॉपिक है Dimensional Analysis. देखिए सबसे पहले तो <clears throat> चूँकि हम फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले आएगा भाई फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, what is physical quantity. Physical quantity तो अब आपको लगेगा जो क्वांटिटी फिजिक्स से रिलेटेड हो, और फिजिक्स से कौन कौन सी हमको नहीं मालूम ना। तो जैसे मैं कहूँ <clears throat> कि किसी चीज़ का एरिया कितना है, तो आप लिखेंगे 10 metre square area of any rectangle, कुछ भी दिया हुआ है, तो 10 इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू है और मीटर स्क्वायर इसकी यूनिट है। तो जिस क्वांटिटी के अंदर न्यूमेरिकल वैल्यू होती है और एज वेल एज यूनिट होती है, तो आप चाहे डेफिनेशन लिख सकते हैं कि physical quantities are those quantities, physical quantities are those quantities which have numerical value as well as unit, numerical value as well as unit. जिनके पास न्यूमेरिकल वैल्यू होती है और यूनिट होती है उसको हम कहते हैं फिजिकल क्वांटिटी। जैसे मैं कहूँ कि भाई हम बहुत गोरे हैं, तो कहा जाए किससे गोरे, कितने गोरे हो, तो कितने गोरे हम नहीं कह सकते हैं। हम ये कह सकते हैं इस कलुआ से हम ज़्यादा गोरे हैं, मतलब किसी से कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन गोरे कितने हैं उसकी वैल्यू हम नहीं दे सकते। या हमारी मदर हमको बहुत प्यार करती हैं, कितना करती हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं दे सकते हो कि 5 10 15, तो वो फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। तो जिस क्वांटिटी के अंदर यूनिट न्यूमेरिकल वैल्यू होती है और यूनिट होती है उसको हम क्या कहते हैं, फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। अब जरा समझिएगा, अब भाई कितनी क्वांटिटीज होती हैं, तो हमने कहा देखिए ये उस दौर की बात है जब साइंस का डेवलपमेंट धीरे धीरे होने जा रहा था, हो रहा था। तो उसमें कहा गया भाई देखो लंबाई होती है, लेंथ होती है, चौड़ाई होती है, ब्रेथ होती है, ऊंचाई होती है, हाइट होती है, गहराई होती है, डेप्थ होती है, मोटाई होती है, थिकनेस होती है, मास बहुत सारे टाइप के होते थे। तो हमने कहा भाई कितनी क्वांटिटी हम याद रखेंगे, तो इन सब क्वांटिटीज़ को याद करना संभव नहीं था, ठीक। तो इतनी क्वांटिटी को याद करना संभव नहीं है। तो साइंटिस्ट ने कहा ऐसा करते हैं, एक जगह एक मीटिंग हुई कि भाई इतनी क्वांटिटीज़ को थोड़ा सा कम किया जाए, ठीक है, जो एक जैसी हैं वो एक में मर्ज कर दिया जाए। तो जितनी क्वांटिटी थी फिजिक्स की उनको 7 क्वांटिटी में बांटा गया, उन्हें कहा गया फंडामेंटल क्वांटिटीज़। क्या कहा गया?
Fundamental quantity.
Fundamental quantities, fundamental quantities. तो जितनी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं उनको 7 भागों में बांट दिया गया है।
Physical quantity को बांटा गया है
लिखिए, all the physical quantities are divided into 7 parts. All the physical quantities are divided into 7 parts
In seven parts is known as
known as fundamental quantities.
fundamental quantities.
Fundamental quantities given by
Given by
अब इनको क्या क्या लिया गया? नंबर वन लेंथ, लेंथ को एक Fundamental Quantity माना गया। जब मैं बात लेंथ की कर रहा हूं तो जिसमें भी लंबाई हो, चाहे वो लेंथ हो, ब्रेथ हो, हाइट हो, थिकनेस हो, डेप्थ हो, सब लेंथ में आएगा। नंबर दो है मास, मास को फंडामेंटल माना गया। अब वो लेंथ किसको क्या माना गया वो बात की बात है, वो बाद में बात की जाएगी। तीसरा बताया गया टाइम, टाइम को Fundamental Quantity माना गया। चौथा बताया गया electric current, electric current, current को Fundamental Quantity माना गया। पांचवा बताया गया luminous intensity, luminous intensity, intensity. छठा बताया गया कौन बचा? अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। अभी एक और बचा है टेम्परेचर, टेम्परेचर। और सातवां जो कि पहले शामिल नहीं था, मतलब 87 में हम लोगों ने इंटर किया तब वो सात नहीं थे, छह थे, बाद में शामिल किया गया है amount of substance, amount of substance. तो लिखेंगे the quantities are divided into seven parts, they are length, mass, time, electric current, luminous intensity, temperature, amount of substance, they are known as fundamental quantities. हो गई। अब Fundamental Quantity देने के लिए उनकी कुछ यूनिट चाहिए, तो नेक्स्ट हो गई FundamentalUnits, FundamentalUnits. तो डेफिनेशन से लग रहा है the units given to the fundamental quantities are known as FundamentalUnits. The units given, देखो लिखते जाओ क्यों कहा जाता है practice makes a man perfect and writing makes a man exact. ये नहीं सुना होगा आपने, writing makes a man exact. अगर आप बार बार किसी चीज़ की लिखित प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको एग्जैक्टनेस आती है, ठीक है। The units which are used to express fundamental quantities are known as FundamentalUnits. लिख इसलिए नहीं रहे इसमें हम कि हमारी तो राइटिंग गंदी हो, इतना इतना बड़ा लिखेंगे तो और गंदा दिखेगा। तो for length we are giving या we have given fundamental unit metre, इसके लिए किसका इस्तेमाल किया गया? मीटर। मास के लिए हमने दिया किलोग्राम, टाइम के लिए हमने दिया सेकेंड, इलेक्ट्रिक करंट के लिए हमने दिया एम्पियर। देखिए ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मतलब पहले समझ लीजिए कि क्या है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मतलब होता है कि हर बॉडी अपने टेम्परेचर के कारण लगातार एनर्जी रेडिएट करती है। तो यूं कहिए बॉडी का जो ग्लो होता है, तो आपने देखा हो कभी साबुन का एडवर्टीजमेंट जो आता है, हम जैसे लोगों पे नहीं दिखाते हैं कभी, क्यों? हमको रगड़ दिखाएं भला हम पहुँच बन जाएं हीरोइन तरह, हैं, फटरीना कैफ की तरह, नहीं जो भी उसका नाम है, ठीक है। तो यानी कि वही दिखाई जाती जो ऑलरेडी पहले से उनके चेहरे में ग्लो है।
और ग्लो दिखाने के लिए चमक, चमक के लिए कैंडल का इस्तेमाल किया गया भाई रोशनी, तो इसलिए इसकी यूनिट क्या दी गई, कैंडिला, कैंडिला इसकी यूनिट दी गई है ना। अब टेम्परेचर के लिए आप कहेंगे भाई डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। देखो डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट जितने भी सिस्टम थे इसमें थोड़ी सी कमियां थी, वो कमियां आपको बताई जाएंगी जब हीट पढ़ाई जाएगी। उसमें कमियां थी, उसको एज ए स्टैंडर्ड क्वांटिटी नहीं माना गया, उसके लिए वो कंडीशनल होती हैं। भाई डिग्री सेंटीग्रेड में क्या होता है कि पानी जमे तो उसमें जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है, लेकिन उसके लिए कंडीशन कब, नॉर्मल टेम्परेचर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर होना चाहिए। अगर प्रेशर चेंज हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा ना, इसलिए वो नहीं दिया गया। और इसके लिए इस्तेमाल किसका किया गया, कैल्विन का इस्तेमाल किया गया। क्यों किया गया वो बाद में बात की जाएगी ना। और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए मोल का इस्तेमाल किया गया। अच्छा, इसमें इंडिकेशन किया जाएगा, मीटर के लिए एल को इंडिकेट करेंगे हम, मास के लिए एम का इस्तेमाल करेंगे, टाइम के लिए टी का इस्तेमाल करेंगे, एम्पियर के लिए ए का इस्तेमाल करेंगे, कैंडेला के लिए सी डी का इस्तेमाल करेंगे, टेम्परेचर के लिए थीटा का इस्तेमाल करेंगे और मोल के लिए एम एल का इस्तेमाल करेंगे, एम ओ एल। तो ये लगभग लगभग कहीं यूज़ नहीं होते हैं एज अ डायमेंशन में, लेकिन अन्य यूज़ होते हैं, तो इनका इंडिकेशन ज़रूर याद होना चाहिए। नोट करिए इसको। अच्छा, अगर हम भाई फिजिक जब Fundamental Quantity की हम बात कर रहे थे, हम कहें भाई मेरी लंबाई मान लिया दो मीटर है, नहीं है नहीं, कहने में क्या दिक्कत है, और मेरा वजन साठ किलो है, टोटल कितना हुआ,
आपकी लेंथ लंबाई दो मीटर है, वजन आपका साठ किलो
कुल कितना हुआ,
मतलब हम समझे नहीं।
नहीं समझे ना, मतलब कुल निकालें कैसे, आप दो मीटर में किलोग्राम कैसे जोड़ दें। तो Fundamental Quantity ये independent, they are independent quantity, fundamental quantities are independent to each other, मतलब उसकी अपनी आइडेंटिटी है, वो दूसरे पे डिपेंड नहीं करती है कि मास इतना है, लेंथ इतनी है, भाई मेरा लेंथ इतना है, मेरा टेम्परेचर थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड है, तो टोटल कितना हुआ, अजीब आदमी यार ये कहाँ से हो जाएगा। तो दे आर इंडिपेंडेंट क्वांटिटी। तो जब ये क्वांटिटी साथ डिसाइड कर दी गई तो इसके बाद साइंटिस्ट ने कहा भाई ठीक है सब तो क्वांटिटी हो गई, अब इनके बारे में एक एक करके हम डिस्कस बाद में करेंगे, ठीक है। फिर कहा गया अच्छा ये बताइए, अगर दो लाइनें हैं ऐसे और उनके बीच एंगल ऐसे निकालना है, दो लाइनें हैं मान लिया ऐसे, उनके बीच एंगल निकालना है, तो एंगल कैसे निकाला जाए। तो एंगल निकालने का हमारे पास तरीका था आर्क अपान रेडियस। आप जानते हैं कोई भी यूनिट लेंथ का हमने सर्कल लिया और उसका ये आर्क लिया और ये एंगल सबटेंड कर रहा है आर्क, ये रेडियस है, तो एंगल के लिए हमने क्या फॉर्मूला दे रखा था, आर्क अपान रेडियस। आर्क एक लेंथ है, रेडियस है इसकी लेंथ है, तो लेंथ की यूनिट मीटर, रेडियस की मीटर, तो बोले मीटर अपान मीटर कर दें तो, तो यूनिट ही नहीं हुई, नो यूनिट, नहीं वन कोई बात थोड़ी है, नो यूनिट। तो बोले अब इसके लिए क्या किया जाए, बोले इसके लिए कोई यूनिट दे दी जाए, कोई यूनिट दे दी जाए, तो उसको कहा गया सप्लीमेंट्री यूनिट। क्या कहा गया, सप्लीमेंट्री यूनिट।
सप्लीमेंट
मतलब एक्चुअली उसकी कोई यूनिट नहीं होती है, लेकिन उसको एक सप्लीमेंट्री, जैसे सप्लीमेंट लेते हैं ना, फूड सप्लीमेंट, क्योंकि प्रोटीन का सप्लीमेंट ये है, तो उन्होंने कहा ये सप्लीमेंट्री एंगल। तो नेक्स्ट टॉपिक डालिए supplementary angle, supplementary angle,
supplementary unit.
sorry unit, supplementary unit.
नंबर एक, अभी जितना बोले उतना बोलिए, डिराइव कैसे बोल देंगे, तो सप्लीमेंट्री बोलते हैं।
Derived Units भी बोलते हैं सर।
तो पहला हो गया एंगल के लिए। एंगल के लिए जो यूनिट दिया गया वो रेडियन दिया गया। क्या दिया गया? रेडियन, क्योंकि एंगल की कोई यूनिट होती नहीं हमारे फार्मूले के हिसाब से, ठीक है। जब एंगल की यूनिट दी जा रही थी तो एक भाई साहब और भी पीछे खड़े थे यूनिट लेने के लिए, वो थे सॉलिड एंगल। दूसरा है सॉलिड एंगल। पहले सॉलिड एंगल होता क्या है समझिएगा। सॉलिड एंगल देखो ध्यान से, हर एक बॉडी, बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं, एक पॉइंट पे जाके कुछ एंगल बनाती है, ठीक। जैसे हमारा मुंह आपके आंख पे एंगल बना रहा है, पूरा मुंह, यहाँ से बहुत सारे लाइनें खींचिए और ऐसे जाके मिला दीजिए। हमारा ये मेरा थोबड़ा है, ये मेरा मुंह है, ये मेरी आंखें हैं, नाक है, होठ है, अब यहाँ बहुत दाढ़ी वाड़ी लटक रही होगी। और हमने कहा इस पॉइंट पे ये आपकी आंख है, यहाँ पे हमारा मुंह कितना एंगल बनाएगा, तो हर पॉइंट से हमारे मुंह से ऐसे मिलाना पड़ेगा आपको। भाई मुंह तो थ्री डी डायमेंशन है ना, थ्री डी क्वान्टिटी है, ऐसे मिला दोगे तो ये कौन सा एंगल है, इसको कहते हैं सॉलिड एंगल, ठीक है। तो जैसे मान लिया, इसके बारे में आपको इंटर में बहुत डिटेल में, उतना डिटेल वहाँ भी नहीं है। जैसे एक फुटबॉल है, ये एक फुटबॉल आप लीजिए, ये फुटबॉल का सेंटर है। अब आप कहेंगे फुटबॉल ऐसा होता है, वैसे होता है। अब अगर देखा होगा फुटबॉल में बहुत सारे पैचेस होते हैं छोटे छोटे, ठीक है। अगर इस छोटे से पैच का एरिया हम मान लें डेल्टा ए, तो इस पैच ने सेंटर पे एंगल बनाया, वो होता है सॉलिड एंगल ओमेगा। और सॉलिड एंगल का फॉर्मूला होता है एरिया अपान आर स्क्वायर। तो एरिया की unit metre square, R square unit metre square, इसकी भी कोई यूनिट नहीं होती है। तो क्या करें, तो उसके लिए भी एक यूनिट देनी थी। यूनिट दी किसको गई थी? रेडियन। ये भी पीछे खड़े हुए थे, इनको भी, इनको दी जा रही थी रेडियन। ये पीछे चिल्ला रहे होंगे हमको भी यूनिट दो, हमको यूनिट दो। इनसे कहा गया you stay, और इनको क्या यूनिट दी गई? रेडियन। तो ये इतना ही सुन के भाग गए घर में, मम्मी को बताया कि मेरी यूनिट है स्टे रेडियन। क्या यूनिट होती है? स्टे रेडियन। तो ये सप्लीमेंट्री यूनिट है, मतलब एक्चुअली इसकी कोई यूनिट एग्जिस्ट नहीं करती फार्मूले के हिसाब से, लेकिन उसको नापने के लिए भाई एंगल कितना, बोले थर्टी रेडियन, पाई रेडियन, तो कुछ यूनिट दोगे ना, क्योंकि वो फिजिकल क्वांटिटी होती है ना, इसलिए उसको ये रे-, रेडियन दिया गया। नोट करिए, दो यूनिट हो गई। अब जरा देखिए, जैसे मैं आपसे कहूँ, अभी लिखिएगा नहीं, मैं कहूँ एरिया का फार्मूला क्या होता है, तो general formula length into breadth होता है, जनरल फार्मूला। वैसे तो एरिया किस चीज़ का, ट्रायंगल का एरिया अलग होता है, root S S minus S minus B S minus C, half base into height होता है। रेक्टेंगल का, अ, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, स्क्वायर का साइड स्क्वायर होता है, लेकिन जनरल लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। तो अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूं तो इसकी मीटर होती है और ब्रेथ की भी मीटर होती है, और तो मीटर स्क्वायर हो गई, ठीक है। अभी कुछ नहीं हम बोल रहे हैं।
दूसरा एक और फार्मूला मैं लेता हूँ जानबूझ करके, मैं स्पीड का फार्मूला लेता हूँ। क्या फार्मूला होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस की यूनिट मीटर, टाइम की यूनिट, और दोनों एक साथ मिल गई तो यूनिट किसकी मिल गई?
Metre second metre per second.
आपने क्या देखा, दो फंडामेंटल यूनिट का इस्तेमाल किया हमने और we get the new unit of speed. यानी स्पीड की यूनिट के लिए हमने फंडामेंटल यूनिट से डिराइव किया। डिराइव क्या होता है? डेरिवेशन, कहीं से जोड़ तोड़ करके लाना, वही होता। तो इसको नाम क्या दिया गया? Derived unit. Derived unit समझ आया नाम क्यों डिराइव किया गया? डिराइव इसलिए किया गया कि दे भाई देखिए, लेंथ की unit metre, breadth की unit metre, metre fundamental unit, metre fundamental unit, दो फंडामेंटल एक साथ रख दिए गए, उनका हो गया मल्टीप्लाई, और यूनिट किसकी बन गई? एरिया की। तो एरिया की यूनिट दो फंडामेंटल यूनिट मीटर और मीटर को रखने से बनाई गई। स्पीड की यूनिट दो फंडामेंटल यूनिट मीटर और सेकंड को की हेल्प से बनाई गई। ठीक है, तो आप कहेंगे जो यूनिट फंडामेंटल यूनिट के हेल्प से बनाई जाए उसको हम क्या कहते हैं? Derived unit. तो नेक्स्ट लिखिए derived unit, the unit which are obtained, the unit which are obtained with the help of fundamental units are known as derived unit, known as derived unit. Example लिख दो, area unit metre square, speed unit metre per second. ठीक है, यूनिट की बात यहाँ यूनिट लिखिएगा, इसको यहाँ ना लिखिएगा, यूनिट मीटर पर सेकेंड। तो मीटर फंडामेंटल, सेकेंड फंडामेंटल, दोनों एक साथ रख दिए गए, you get the new unit of speed. इस प्रकार से बहुत सारे फार्मूले आपके पास हैं। ठीक है, ये हो गया Derived Unit. देखिए अगर डायमेंशन की डेफिनेशन हम देना चाहें, अभी हम डेफिनेशन नहीं दे रहे हैं, देखो ध्यान से, जैसे मैं बात करूं एरिया की, तो आप कहेंगे एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, लेंथ की यूनिट मीटर, ब्रेथ की यूनिट मीटर। मीटर को इंडिकेट किससे किया हमने? एल बोले तो मीटर, और एक बार और एल लिखा तो ये क्या हो गया? एल स्क्वायर, एल स्क्वायर। जरा ध्यान से देखिएगा, एरिया क्या चीज़ है?
Derived unit.
एरिया है फिजिकल यूनिट, ये यूनिट है, एरिया इज नॉट यूनिट भाई। एरिया क्या है? एक फिजिकल क्वांटिटी है, है ना, नहीं है क्वांटिटी। एल क्या है? मीटर है, मीटर बोले तो फंडामेंटल यूनिट, फंडामेंटल यूनिट है। तो जो पावर है ना, इसी को डायमेंशन कहते हैं। क्या कहते हैं? डायमेंशन कहते हैं। तो जैसे आपसे कहा जाए डायमेंशन की डेफिनेशन क्या होती है, तो आप बना सकते हैं कि dimensions are the powers, raised on fundamental unit to express any physical quantity, ठीक है। या आप दूसरी भाषा में लिख सकते हैं कि to express any physical quantity the power which are raised on FundamentalUnits are known as dimension. तो ये डायमेंशन की डेफिनेशन हो जाएगी, ठीक है। तो जो पावर आपने रेज की है वो डायमेंशन है, लेकिन भाई साहब ये एल स्क्वायर क्या है, ये डायमेंशन पूरा मिला करके जो एल स्क्वायर आपने लिखा है यहाँ पर, ये है डायमेंशनल फार्मूला। क्या है?
Dimensional formula.
Dimensional formula. तो हमसे कहा जाएगा what is the dimension of area, तो लिखेंगे हम एल स्क्वायर ही, लिखा यही जाता है, dimension of area is L square. लेकिन मान लिया एग्जाम में आया व्हाट इज, या किसी ने पूछा कि what is the dimension of area, तो आपने कहा एल स्क्वायर। उसने कहा अच्छा कहाँ पढ़ने जाते हो, कौन पढ़ाता है भाई, गधा मास्टर है का। तो आप थोड़ा सा चेक कर लीजिए, वो आप थोड़ा नहीं, वो आपसे जो पूछना चाहता है वो डायमेंशन की एग्जैक्ट सिचुएशन मान जाना चाहता है, क्या होती है डायमेंशन। तो आप कहेंगे नहीं, L square is the dimension formula, the power which I have raised that is dimension, ठीक है। तो कहा जाता है dimension of area L square, लेकिन जनरली वो डायमेंशनल फार्मूला होता है। तो हम डी एफ लिखेंगे डायमेंशन फार्मूला के लिए, ठीक है। अब आपकी बुक में एन सी ई आर टी में तो करीब एक सौ नौ फार्मूले हैं। अब सिंपल सी बात है, आप अभी टेंथ पास आउट होके आए हैं, बहुत सारे फार्मूले आप जानते नहीं, और आपकी स्टार्टिंग का ही चैप्टर डायमेंशन है। आगे जैसे जैसे बढ़ोगे वैसे वैसे फार्मूले मिलेंगे, और बहुत सारे फार्मूले इंटर में मिलेंगे। तो फिलहाल बहुत सारे फार्मूले याद करने पड़ेंगे और थोड़े छोड़ने पड़ेंगे कि भाई आगे यूज़ हो जाएंगे। जैसे एरिया की हम बात करें, अब लिखेंगे कैसे, जैसे एरिया की हम बात करें तो पहले तो इसका फार्मूला याद होना चाहिए, लेंथ इंटू ब्रेथ। अब लिखेंगे डायमेंशनल फार्मूला, डायरेक्ट कर देते हैं। तो क्या लिखेंगे, एल का एल और बी का एल, बोले तो एल स्क्वायर। इसको एक रेक्टेंगल, रेक्टेंगुलर ब्रैकेट में बंद कर देते हैं, ठीक है। अगर यूनिट की बात करते तो यूनिट मीटर पर मीटर स्क्वायर है। अगर आपसे कहें इसकी यूनिट क्या है तो यूनिट मीटर स्क्वायर है, लिखेंगे नहीं हम, मैं बता रहा हूँ केवल, ठीक है। अब ये इंटरकनेक्टेड बहुत सारे फार्मूले चलते चले जाएंगे। जैसे दूसरा मैं आपसे कहूँ वॉल्यूम का फार्मूला बताओ, तो वॉल्यूम का जनरल फार्मूला क्या होता है, लेंथ ब्रेथ हाइट होती है।
Length into breadth into height.
और जब मैं कहूँगा डायमेंशनल फार्मूला तो आप कहेंगे L into L into L, बोले तो एल क्यूब।
L cube.
तो एक्चुअली ये डायमेंशनल फार्मूला है, एग्जाम में जनरली लिख के आता है what is the dimension of volume, dimensional formula लिख के आता नहीं, लेकिन आप समझ जाएंगे कि वो कह क्या रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लिया अब इससे इसको जोड़ते हैं डेंसिटी में, डेंसिटी का फार्मूला क्या होता है,
The density is equal to mass upon volume.
मास अपान वॉल्यूम।
Volume.
अब चूंकि वॉल्यूम की डायमेंशन आप निकाल चुके हैं, तो जब डायमेंशनल, राइटिंग गंदी है करें क्या, जब डायमेंशनल फार्मूला निकालेंगे तो मास के लिए क्या करेंगे, एम, और वॉल्यूम के लिए एल क्यूब। इसको ऊपर ले जाओ,
So M L minus Q.
M L minus M L to power minus three.
M L to the power
अगर आप कहोगे एम एल माइनस थ्री तो हम ऐसे लिखेंगे, आप लिखेंगे एम एल इनवर्स थ्री या M L to power minus three, पूरी बात बोलेंगे, ठीक है। तो हमने डेंसिटी का इस्तेमाल कर लिया। जैसे हमको स्पीड चाहिए, देखो स्पीड बोलो चाहे तो वेलोसिटी बोलो, वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है और इसका होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम।
displacement upon time.
तो डिस्टेंस अपॉन टाइम बोलो चाहे डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम बोलो, डिस्टेंस अपॉन टाइम, डायमेंशन सेम होगी सबकी। तो जब डायमेंशनल फार्मूला लिखेंगे तो डिस्टेंस के लिए एल, टाइम के लिए टी, तो इसका क्या हो जाएगा एल टी इनवर्स वन। देखो फार्मूले बनाना सीखिएगा, क्योंकि फार्मूले इंटरकनेक्टेड होते हैं और कहीं फार्मूला फंस रहा है तो हम उसको बना लेंगे, ठीक है। जैसे हमसे कहा जाए कि आप भाई एक्सेलरेशन का फार्मूला बताइए, तो rate of change of velocity.
Velocity by
देखो रेट चेंज इन वेलोसिटी बोले तो वेलोसिटी, भाई वेलोसिटी में चेंज भी तो वेलोसिटी है ना। तो जब हम डायमेंशनल फार्मूला की बात करेंगे तो वेलोसिटी की डायमेंशन आप लिख चुके हैं और टाइम की टी, इसको ऊपर ले जाओगे L T to power minus
L T minus L T minus two. L T to the inverse minus
minus two, ठीक है। जैसे मान लिया हमको फोर्स के बारे में बात किया जाए तो फोर्स का जनरल फार्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन होता है।
mass into acceleration.
तो अगर मैं इसके डायमेंशनल फार्मूले के बारे में बात करेंगे तो m के लिए m और a के लिए एल टी इनवर्स टू। देखिए आपस में जुड़ रहे हैं नहीं जुड़ रहे हैं, ठीक है, नोट करते रहिए। देखो भले ही बुक में लिखे हुए हैं लेकिन आप नोट ज़रूर करेंगे बुक कॉपी में, क्योंकि जितनी बार आप नोट करोगे ना उतनी बार आधी बार तो फार्मूले की अपने आप प्रैक्टिस हो जाती है। जैसे अगला फार्मूला हम ले लें, वर्क ले लें, तो वर्क का फार्मूला जनरल क्या होता है, force into displacement in the direction of force. ये पहली कंडीशन है, ये फिलहाल कंडीशन से यहाँ कोई मतलब नहीं है। और जब लिखेंगे डायमेंशन फार्मूला तो फोर्स का निकाल चुके हैं आप, तो M L T inverse two into displacement का क्या हो जाएगा एल, तो इसका क्या हो जाएगा M L square T inverse two. अच्छा, चूंकि आप जानते हैं वर्क ही एनर्जी है, तो जितने प्रकार की एनर्जी का डायमेंशन पूछेंगे सबकी क्या हो गई, M L square T inverse two, T inverse two या T to power minus two, पूरी बात लिख बोलिएगा, ठीक है।
M L square
तो चाहे जो एनर्जी हो, काइनेटिक पोटेंशियल सबकी एनर्जी यही होती है, ठीक है। अब जैसे मैं बात करूं पावर की, तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, work, work per unit time.
work done upon time taken.
तो अगर मैं इसके डायमेंशनल फार्मूला लिखता हूँ तो वर्क का क्या हो जाएगा, M L T M L square T inverse two upon T, इसको ऊपर ले जाओ तो क्या आएगा, M L square T inverse three.
M L square power minus.
तो देखिए अब जैसे पावर की डायमेंशन आपको चाहिए, नहीं मालूम, तो हमको पावर का फार्मूला मालूम है, वर्क का निकाल लो। वर्क का formula force point force into displacement, force का नहीं मालूम तो एम ए से निकालो, ए का नहीं मालूम यहाँ से निकालो, वी का नहीं मालूम यहाँ से निकालो, ये भी नहीं मालूम छोड़ दो। और जब कुछ मालूम ही नहीं तो मजबूरी कहीं ना कहीं तो छोड़ना पड़ेगा ना, या बगल से देख लो भाई तुमने क्या लिखा, ठीक है। तो ये कुछ फार्मूले हैं, नोट करिए।